दोस्तों, अगर आप अपनी ट्रेडिंग में Moving Averages यूज करते हो और अभी भी गोल्डन क्रॉस और डेथ क्रॉस के पीछे पड़े हो तो ये वीडियो आपके लिए है। हम देखेंगे तीन अनकन्वेंशनल मेथड्स Moving Average को यूज करने के लिए। बने रहिएगा हमारे साथ और वीडियो पूरा देखिएगा जरूर से। नमस्कार, मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले मेरी तरफ से और पूरी prorsi की टीम की तरफ से आप सबको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं ये आशा करता हूं और मैं ये भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आपके ट्रेडिंग अकाउंट में स्वयं महालक्ष्मी आके विराजे, आपको सुख, संपन्न और संपत्ति तीनों चीज के आप स्वामी हो और आपको बहुत समृद्धि मिले, आपको बहुत बहुत बढ़ोतरी मिले आने वाले साल में और आने वाले कई सालों में। फ्रेंड्स, जनरली हम जानते हैं कि Moving Average एक ऐसा टूल है, बहुत कॉमनली यूज टूल है और हम सब Moving Average को अपने चार्ट्स पे लगाते हैं। कोई ना कोई Moving Average हमारे चार्ट पे जरूर लगा हुआ रहता है और हम एक्सटेंसिवली Moving Average को यूज करते हैं। जनरली हम Moving Average को क्रॉस ओवर्स के लिए यूज करते हैं कि भाई कोई छोटा टर्म का Moving Average बड़े टर्म के Moving Average को क्रॉस कर देता है या बड़े टर्म का Moving Average छोटे टर्म के Moving Average को क्रॉस कर देता है, तो क्रॉसओवर्स पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि क्रॉसओवर्स जो सिग्नल्स होते हैं वो Moving Average के ट्रू सिग्नल नहीं होते, यानी कि क्रॉसओवर्स को अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो अभी आप बहुत आदम जमाने में, स्टोन एज पे ट्रेड कर रहे हो। मैं आपको दिखाऊंगा इस एपिसोड में Moving Average को ट्रेड करने के, Moving Average के साथ ट्रेड करने के कुछ अलग तरीके। आप अपने चार्ट्स पे जो Moving Average लगाते हो, ये एपिसोड देखने के बाद Moving Average को देखने का तरीका आपका बिल्कुल बदल जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ। और साथ ही साथ एक पटाखा बोनस मैं लेके आया हूं, Moving Average के मेथड के ऊपर ही पटाखा बोनस लेके आया हूं, जो मैं इस वीडियो के दौरान आपको समझाऊंगा। और आप, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप अगर उस मेथड को यूज करोगे तो बड़े-बड़े मल्टी बैगर स्टॉक्स आप पकड़ सकते हो। तो मैं आपको मल्टी बैगर स्टॉक नहीं देना चाहता, मैं चाहता हूं कि आप खुद मल्टी बैगर्स जो है वो खोजना शुरू करो और खुद मल्टी बैगर से ट्रेड करना शुरू करो। तो जल्दी से चलते हैं अपने प्रेजेंटेशन की ओर और शुरू करते हैं Moving Average का ऑटोप्सी। उससे पहले फ्रेंड्स देखिए, दिवाली का मौका है, एक दूसरे को हम गिफ्ट देते हैं, गिफ्ट लेते हैं, तो आपको क्या करना है, गिफ्ट देना है। किसको? अपने दोस्तों को जो कि स्टॉक मार्केट में इंटरेस्टेड है ट्रेड करने में और उनको प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है क्योंकि उनके पास सही नॉलेज नहीं है। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमारा ये जो वीडियो है अपने दोस्तों तक पहुंचाए। कैसे पहुंचाए? शेयर करिए उनके साथ, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे। भाई दिवाली की वेल विशिंग भेज रहे हो ना, साथ में हमारा ये वीडियो भी भेज दो, बोला सर इसको भी देख लो, राइट।
जरूर करेंगे आप, मुझे पता है। और अगर आप खुद ये वीडियो पहली बार देख रहे हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहला काम तो ये करना कि नीचे लगे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने सुझाव विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना और वीडियो को लाइक करे बिना आगे मत बढ़ना। तो इसी के साथ जल्दी से चलते हैं अपनी प्रेजेंटेशन की ओर और चल देते हैं मूविंग एवरेज पे, सीधा मूविंग एवरेज पे धाबा बोलते हैं और देखते हैं कि मूविंग एवरेज क्या होता है और उसे हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। देखिए आइए मूविंग एवरेज के बारे में बात करना शुरू करते हैं। और सबसे पहले जैसे कि हम जानते हैं it is the most widely used indicator, सबसे वाइडली यूज्ड इंडिकेटर है और सबसे अच्छा और सबसे अव्वल इसका फंक्शन ये होता है कि ये नॉइज को, नॉइज को छांट देता है। कोई रैंडम मूवमेंट जो हमें दिखती है, random short term price movement जो दिखती है उसको स्मूथ कर देता है, राइट। तो जैसे कि अगर आप समझिए कोई भी आप ट्रेंड में ट्रेड कर रहे हो तो आपको कुछ प्राइस मूवमेंट कुछ इस तरह से दिखती है, राइट, ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे प्राइस आपको दिखती है। तो मूविंग एवरेज फ्रेंड्स क्या करता है, आप कोई भी पीरियड का मूविंग एवरेज लोगे ना, इसको स्मूथ कर देता है। तो जैसे ही आप मूविंग एवरेज इस प्राइस पे प्लॉट करते हो आपको समझ में आ जाता है कि ट्रेंड क्या कर रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, एक्चुअली प्राइस क्या करना चाह रही है ये आपको मूविंग एवरेज से पता चल जाता है। तो ये देखिए ये नॉइस को छांट देता है और रैंडम शॉर्ट टर्म जो प्राइस मूवमेंट है उसको स्मूथ कर देता है, फ्लक्चुएशन जो है वो हटा देता है। तो मूविंग एवरेज एक कमाल का इंडिकेटर है फ्रेंड। देखिए बहुत कॉमनली यूज्ड इंडिकेटर है। बहुत, मैं, मैं इस वर्ड को रिफ्रेम करता हूं, इस लाइन को रिफ्रेम करता हूं, बहुत कॉमनली मिस यूज्ड इंडिकेटर है। आप ये वीडियो देखिए और आपको पता चल जाएगा क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, राइट। नेक्स्ट आप देखिए मूविंग एवरेज को कई तरह से कंस्ट्रक्ट किया जा सकता है, राइट। आप, आपने सुना होगा E M A, S M A, right, उसके बाद हार्मोनिक मूविंग एवरेज, उसके बाद हल का मूविंग एवरेज, इसके अंदर भी बहुत सारे पीएचडी लोगों ने कर रखी है, राइट। लेकिन हम लोग है ना अपना कंफ्यूजन एकदम मिनिमम रखेंगे। हम लोग ये सब है ना, ये सब फैंसी नाम्स के पीछे नहीं जाएंगे। We will stick to SMA और EMA in some cases, right. Maximum देखिए मैं अपनी ट्रेडिंग में maximum time simple moving average का इस्तेमाल करता हूं। मैं ऐसे टूल्स नहीं इस्तेमाल करना चाहता जो कि इजीली रेडिली अवेलेबल नहीं हो, राइट, जिसके लिए हमें अलग से पैसे लगाने पड़े। और ये देखिए हल मूविंग एवरेज, फिर एलर्स का मूविंग एवरेज होता है, फिर एल्मा होता है, फिर क्या क्या होता है फ्रेंड्स। ये सब जो होती है ना सिर्फ कंफ्यूजन क्रिएट करती है। कंफ्यूजन क्रिएट करने का इंग्रेडिएंट होता है। अपने को अपनी जो ट्रेडिंग है वो एकदम सिंपल रखनी है। सिंप्लिसिटी में ही ब्यूटीफुलनेस होती है। आपको पैसा सिंपल ट्रेडिंग से ही मिलेगा। आप लेकिन हाँ, सिंपल ट्रेडिंग का मतलब ये नहीं कि ओवर सिंप्लीफाई करके उसको आपको गलत सिखाना शुरू कर दे, वो मैं नहीं करता। लेकिन यस, हम लोग मैक्सिमम केसेस में एसएमए और ईएमए रखेंगे। तो यहाँ पर ये अलग-अलग तरह से कंस्ट्रक्ट हो सकता है। और सबसे सबसे बड़ा बात, सबसे मजेदार बात का इसका ये है कि ये अलग-अलग इंटरवल्स के लिए यूज किया जा सकता है। अब देखिए फ्रेंड्स, कितना वर्सेटाइल इंडिकेटर है ये, कितना वर्सेटाइल इंडिकेटर है। शॉर्ट टर्म वाले ट्रेडर भी यूज करते हैं, मीडियम टर्म स्विंग ट्रेडर जैसे कि हम जो स्विंग ट्रेडर हैं वो भी यूज करते हैं, साथ साथ लॉन्ग टर्म वाले जो ट्रेडर हैं वो भी यूज कर सकते हैं। तो आप अपनी यूजेज यूसेज के हिसाब से इसके पीरियड को सेट कर सकते हैं। कितना वर्सेटाइल है, है ना। आप देखिए इतना सिंपल इंडिकेटर है और इतना इफेक्टिव इंडिकेटर है, लोगों ने इसको ठीक से समझा नहीं और फिर क्या होता है ना, इसे अबैंडन कर देते हैं और चल पड़ते हैं कुछ ऐसे ऐसे इंडिकेटर के पीछे जो कि समझना तो सबसे पहले पहाड़ है और उसके बाद उनको यूज करना तो और भी पहाड़ है, राइट। तो यहां पर देखिए बहुत ही इजी कैलकुलेशन होती है, बहुत ही फ्लेक्सिबल इंडिकेटर है। मैक्सिमम जो इसका यूसेज होता है वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस डिटरमाइन करने में काम आता है। और, और देखिए ये जो लिखा है क्रॉस ओवर, क्रॉस ओवर जो है बाय और सेल सिग्नल देता है। मेरे भाई अगर इस क्रॉस ओवर के पीछे पड़ गए तो आपकी Moving Averages से हो जाएगी दुश्मनी, क्योंकि ये जो क्रॉस ओवर सिग्नल है ये Moving Averages को ट्रेड करने के लिए नहीं है। मैं दिखाता हूं, आपने सुना होगा दो वर्ड आपने जरूर सुना होगा, एक आपने सुना होगा गोल्डन क्रॉस और एक आपने सुना होगा डेथ क्रॉस। ये दो वर्ड आपने बहुत बार टीवी में, न्यूज़पेपर्स में और जो नैपी में भी हैप्पी एनालिस्ट लोग होते हैं जो अभी अभी पैदा हुए हैं, जिनकी नैपीज अभी उनकी मम्मी चेंज करती हैं, वो इस तरह की बातें करते हैं। अब आप बोलेंगे सर आप ऐसा कैसे बोल सकते हो, टीवी पे जो बंदे आते हैं वो इतने एडुकेटेड होते हैं, उनके पास इतना बड़ा बड़ा राइट, इतने इतने बड़े बड़े उनके पास पोर्टफोलियो होते हैं। या हाथी के दांत दिखाने के कुछ और होते हैं, खाने के कुछ और होते हैं। मैं आपको प्रूव करूंगा, मैं कोई भी बात बेवजूद नहीं बोलूंगा। तो सबसे पहले हम आपका ये मिथ जो है उसको बस्ट करते हैं, ये मिथ आपका हम मिटाते हैं। देखिए कैसे Moving Average, जैसे हम बोलते हैं ना क्रॉसओवर, क्रॉसओवर के लिए यूज किया जाता है, ये सबसे सबसे गलत ट्रेडिंग सिग्नल होता है ट्रेडर्स के लिए। आइए बात करते हैं और दिखाते हैं हम आपको। देखिए गोल्डन क्रॉस, ये हम लोगों ने सबने इस गोल्डन क्रॉस Moving Average के सिग्नल को सुन रखा है, जब कि 50, 50 दिन का Moving Average 50 SMA और 200 SMA को रिलेशनशिप में माना जाता है और कहा जाता है कि जब 50 दिन का Moving Average 200 दिन के Moving Average को क्रॉस ओवर कर दे, then it is a buy signal, right. ये है गोल्डन क्रॉस की डेफिनेशन। कहीं पर भी जाके पढ़ लीजिए, इंटरनेट पे कहीं पर भी किसी भी किताब में उठा के पढ़ लीजिए, ये गोल्डन क्रॉस की डेफिनेशन होती है। अब हम आते हैं और ये चीज देखते हैं चार्ट्स पे, सीधा आते हैं और ये चीज देखते हैं चार्ट्स पे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहां पर 50 दिन और 200 दिन का Moving Average प्लॉट किया है।
ये गोल्डन क्रॉस, ये यहां पर गोल्डन क्रॉस हुआ। अब मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूं, समवेयर here. अब यहां पर ये गोल्डन क्रॉस हुआ, इसका मतलब ये आपको बोल रहा है बाई, ये आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है, और ये या ये आपको बोल रहा है कि ये स्टॉक जो है वो अप ट्रेंड में चला गया है। ठीक है, अब आपको एक चीज समझना है, वो ये समझना है कि जब ये स्टॉक अप ट्रेंड में गया, यहां पर देखिए ये जो गोल्डन क्रॉस जो हुआ था, गोल्डन क्रॉस जो हुआ था यहां पर हुआ था, यहां पर हुआ था। अब यहां पर आप देखो गोल्डन क्रॉस होने के पहले स्टॉक जो है 20% की रैली ऑलरेडी पोस्ट कर चुका है। मतलब कि अगर ये अपने बॉटम से 40% बढ़ेगा तो ये 50% की रैली, मतलब कि 50% ऑफ इट्स मूव, अगर यहां से लेके यहां तक का मूव 40% है, यहां तक के यहां से लेके का मूव 40% है, तो ये यहां पर 20% का मूव ऑलरेडी कर चुका है। 50% का मूव गोल्डन क्रॉस ओवर होने पे ये ऑलरेडी पोस्ट कर चुका है। अब भाई हम क्या बेवकूफ है कि ये यहां पर ये जब इस तरह का मूव बना रहा है तो हम वेट करेंगे कि ये गोल्डन क्रॉस करे उसके बाद हम मार्केट में घुसे। और देखिए गोल्डन क्रॉस होने के बाद क्या हुआ ये भी आप देख लो। यहां पर गोल्डन क्रॉस ओवर होता है, ये समवेयर यहां पर, जैसे मैंने आपको दिखाया ना, यहां पर गोल्डन क्रॉस हो रहा है। ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा हटाता हूं और आपको थोड़ा सा साफ करके दिखाता हूं। यहां पर ये गोल्डन क्रॉस हो रहा है। उसके बाद देखिए क्या हुआ, प्राइस करती है करेक्ट, प्राइस करती है करेक्ट। अब आप मेरे को बताओ कि गोल्डन क्रॉस जो लोग चिल्लाते हैं, क्या एक वर्दी सिग्नल है ट्रेड करने के लिए? बताओ ना, आप नीचे कमेंट में मुझे बताओ, क्या ये कोई भी बुद्धिमान ट्रेडर ये 20% के मूव को छोड़ के ये गोल्डन क्रॉस के बाद यहां पर अगर मैं सिग्नल ढूंढता हूं तो ये तो यहां पर देखिए 1100 1200 के पास जाकर वापस 1040 के पास आता है, तो ये ऑलमोस्ट 20% का मूव छोड़ दे रहा है। भाई इस तरह से तो मैंने तो नहीं सीखा है ट्रेडिंग की थी मैंने, ये गलती पहले मैं भी करता था moving averages को गोल्डन, क्योंकि जो देखिए हम हमारा एक परसेप्शन है और हमारा एक थॉट प्रोसेस है कि जो भी किताबों में लिखा है, राइट, जो भी किताबों में लिखा है वो सत्य लिखा है और हम उसी को पढ़ के प्रैक्टिस करते हैं। ये जब जो किताबें हैं ये इजीली अवेलेबल है, कोई भी रिटेल ट्रेडर, छोटा ट्रेडर, मैं भी रिटेल ट्रेडर हूं, आप भी रिटेल ट्रेडर हैं, ये किताबों को एक्सेस कर सकता है आराम से और इनमें दिए हुए स्ट्रैटेजीज को फॉलो करके हम सब जानते हैं कि ट्रेड कर लेते हैं, तो उसके बाद पैसे क्यों नहीं बनते, क्या कारण है? लोग भी यही पढ़ा रहे हैं, किताबों में भी यही लिखा है, उसके बाद भी पैसे नहीं बन रहे, क्या कारण है? कारण यही है कि ये सब जो तरीके हैं उनको या तो आप गलत समझते हो या उनको सिखाने वाले बंदे भी, ठीक है। तो आगे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपके लिए लेके आया हूं, बहुत सारे एग्जाम्पल, आप चिंता ही मत करिए। यहां पर देखिए, ये भी गोल्डन क्रॉस यहां पर मिला। ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें हैं और ये हम लोगों को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये हमारे लिए आगे एक बेस तैयार करेगा कि किस तरह से हमें ट्रेडिंग को अप्रोच करना है। क्या हम जो देखते हैं, क्या जो हम सुनते हैं वो सत्य होता है, वो सत्य नहीं होता है, राइट। यहां पर देखिए गोल्डन क्रॉस होने के बाद आपको मैं अनगिनत एग्जांपल दिखाऊंगा। देखिए यहां पर ये गोल्डन क्रॉस हुआ, गोल्डन क्रॉस होने के पहले ये स्टॉक 30% की रैली दे चुका है। यहां पर समवेयर यहां गोल्डन क्रॉस होता है, गोल्डन क्रॉस होते ही आप क्या करेंगे, आप भागेंगे बाई करने। मीडिया ने बोला सुंदर कन्या लिपस्टिक पाउडर लगाकर आपको बोलती है कि this stock has now registered a golden cross and we see that a 50 day moving average has crossed above the 20 day moving average. This stock is gonna soar, it's going to, it's gonna go to the moon. बस आधा तो आप इमोशन में बह गए उनको, वो कन्या को, सुंदर कन्या को देखकर, और दूसरा गोल्डन क्रॉस को देखकर आप गोल्डन क्रॉस को आपने गोल्डन अपॉर्चुनिटी सोची और आप कूद पड़े इसको ट्रेड करने के लिए। और देखिए जैसे ही आपने एंट्री करी, वो सुंदर कन्या अपने असली वेश में आ गई और आपने देखा अरे ये तो सुपर्णखा है, है ना, जिसे आप सुंदर कन्या सोच रहे थे वो तो सुपर्णखा निकली, आपके लिए तो सुपर्णखा ही निकली ना। ये देखिए क्या हुआ उसके बाद। तो फ्रेंड्स गोल्डन क्रॉस, और फिर आप मुझे पूछोगे कि क्या ये गोल्डन क्रॉस ये सब बेकार है? नहीं, इसको मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से इसे ट्रेड किया जाता है और इस गोल्डन क्रॉस का क्या महत्व है ये मैं आपको बताऊंगा। अभी आगे हमारे साथ रहिए, मैं आपको बताऊंगा। तो ये चीज हमें अपने दिमाग में डाल लेना है कि गोल्डन क्रॉस को अगर आप ट्रेड करते हो तो आप ट्रेंड में बहुत लेट एंट्री करते हो। नंबर वन, ये चीज अपने दिमाग में डाल लीजिए। सेकंड आता है death cross. Death cross bear market में बोला जाता है कि जब 50 दिन का Moving Average 200 दिन के Moving Average को क्रॉस करके नीचे चला जाता है और फिर हम डेथ क्रॉस बोलते हैं। हम ऑफिशियली हम बोलते हैं कि जो, अ, मार्केट है वो बेयर मार्केट हो गया। आइए देखते हैं डेथ क्रॉस के कुछ एग्जांपल्स, लेट अस सी। तो ये डेथ क्रॉस का एग्जांपल है। देखिए यहां पर 20% डिक्लाइन ऑलरेडी हम लोगों को टॉप से मिल गया जब डेथ क्रॉस हुआ। तो जब डेथ क्रॉस हुआ यहां पर, ये डेथ क्रॉस सिग्नल था, ये 50 दिन का Moving Average ने जब अपने 200 दिन के Moving Average को काटा तो already 20% decline from the top register हो चुका था। इस चीज का ध्यान रखिएगा। और जैसे ही डेथ क्रॉस होता है उसके बाद देखिए प्राइस एक पुल बैक देती है, प्राइस एक पुल बैक देती है, क्योंकि, क्योंकि ये डेथ क्रॉस के पीछे बहुत जन बेचने भागेंगे, मीडिया में आएगा, टेलीविजन में आएगा, सोशल मीडिया पे आएगा, न्यूज़पेपर में आएगा, तो बहुत जन भागेंगे सेल करने कि भैया डेथ क्रॉस हो गया है, डेथ क्रॉस हो गया है। अरे डेथ क्रॉस हो गया तो आप बेचोगे तो ऑलरेडी 20% ऊपर से लगातार प्राइस नीचे क्रैश करके आया है, तो ये यहां पर थोड़ी सी सांस लेगा, ये यहां पर थोड़ा सा ठहरेगा, थमेगा, उसके बाद आप सिग्नल देखो, राइट। हम तो डेथ क्रॉस देखे, न्यूज़पेपर में लिखा, ईटी में आया, इसमें आया, उसमें आया, भैया निकल जाओ, कल ही खत्म हो जाने वाली है दुनिया, राइट। तो फिर देखिए जैसे ही आप अपने पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करते हो या जैसे ही आप शॉर्ट करते हो, ये प्राइस शॉर्ट कवरिंग करना शुरू कर देती है और ऊपर की तरफ रिकवर करना शुरू कर देती है। डेथ क्रॉस है ये। और भी एग्जाम्पल, बहुत एग्जाम्पल, आप, मैं आपको मैक्सिमम एग्जाम्पल देखिए, लिटरेचर की कम बात करेंगे, चार्ट पे ज्यादा बात करेंगे। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल भी मैं आपको दिखाता हूं। इसके अलावा आप खुद जाकर जितने एग्जाम्पल हो सकते हैं चार्ट पे देखिए, आपको पता चलेगा कि मैं आपसे क्या कहना चाहता हूं। यहां पर देखिए, यहां पर हुआ डेथ क्रॉस, राइट, ये डेथ क्रॉस हुआ, लेकिन उसके पहले 26% डिक्लाइन जो है ऑलरेडी हो चुका था, 26% डिक्लाइन ऑलरेडी हो चुका था। और डेथ क्रॉस देखिए समवेयर में है, मैं यहां पर लाइन खींचता हूं, मैं आपको दिखाता हूं डेथ क्रॉस समवेयर यहां पर हुआ। और जैसे यहां पर देखिए फ्रेंड डेथ क्रॉस हुआ, प्राइस क्या करती है, वापस पुल बैक ऊपर की तरफ देती है, आपको फंसा देती है, you get trapped in this. तो ये सब एग्जाम्पल से एक चीज तो बहुत ज्यादा क्लैरिफाई अपने दिमाग में अपने हो गई है कि क्रॉसओवर वाला सिग्नल अपने को Moving Averages में नहीं ट्रेड करना है, और खासकर डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस तो बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है, राइट। तो अब डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस का महत्व क्या है वो हम बताएंगे आपको। यहां पर देखिए ये निफ्टी का करंट एग्जांपल, अभी जो निफ्टी ने बॉटम बनाया हाल ही में, मैं उसी का एग्जांपल लेके आ रहा हूं। स्टॉक्स में तो खैर छोड़िए, अपने को लगता है कि बहुत बड़ा मूवमेंट आता है, आप बोलोगे स्टॉक में तो बहुत बड़ा मूवमेंट आता है, sir death cross golden cross के बारे में निफ्टी में बताओ। देखिए निफ्टी में क्या मूवमेंट आया यहां पर, और यहां बॉटम बना, उसके बाद देखिए निफ्टी का आप यहां पर खुद देखिए, ये डेथ क्रॉस के पहले की मूव है, ये गोल्डन क्रॉस के पहले की मूव है, यहां से लेके यहां तक।
ये गोल्डन क्रॉस के पहले की मूव है और यहाँ पर जब निफ्टी थी, जब गोल्डन क्रॉस हुआ उसके बाद देखिए निफ्टी वापस करेक्शन, करेक्टिव मोड में चली गई। अब आप खुद हम मुझे बताओ कि क्या, क्या फायदा हुआ यहाँ पर निफ्टी में। आप गोल्डन क्रॉस का वेट करोगे आप ट्रेंड को डिटरमाइन करने के लिए कि ट्रेंड निफ्टी में अप ट्रेंड आ गया है और आप गोल्डन क्रॉस का वेट कर रहे हो अपनी पोजीशंस बनाने के लिए, राइट। जब निफ्टी अप ट्रेंड में जाएँगे तब हम पोजीशंस बनाएँगे। अरे भैया मेरे भाई, निफ्टी तो यहां पर 15,200 के लेवल से जब आपका गोल्डन क्रॉस Moving Average करता है तो 17,000 ऑलरेडी पहुंचता है। 1800 पॉइंट की रैली निफ्टी ने ऑलरेडी यहां पर दे दी, 10% से ज्यादा मूव निफ्टी ने ऑलरेडी दे दी। तो अब आप क्या करोगे, झूठे बर्तन मांजोगे गोल्डन क्रॉस के बाद? थोड़ा सा अपना सोचने का तरीका, थोड़ा सा एनालिटिक्स का तरीका चेंज कर लो और उसके बाद देखो आपको सब कुछ अलग दिखने लगेगा, राइट। मैं कुछ आपको अलग नहीं सिखाता, मैं अपने मेंटरशिप प्रोग्राम में भी किसी को कुछ अलग नहीं सिखाता, बस मैं आपका नजर, मैंने कहा ना नजर चेंज मत करो, पिछले एपिसोड में भी कहा नजरिया चेंज करो, सेम चीजें को दूसरी तरीके से देखना, वही मेरा काम है, वही मैं आपको सिखाता हूं। तो यहां पर देखिए ये गोल्डन क्रॉस, अब हमारे दिमाग में एक चीज, जहन में एक चीज यहां पर हम लोगों ने चिपका ली, हमारे एक चीज यहां पर हमारे पेस्ट हो गई है कि गोल्डन क्रॉस और डेथ क्रॉस का कोई भी काम नहीं है, कोई भी वजूद नहीं है ट्रेडिंग में, प्रैक्टिकल ट्रेडिंग में कोई काम नहीं आने हैं। एक एप्लीकेशन है, मैं आपको आगे बताता हूं। नेक्स्ट चलते हैं। तो अब हम Moving Average को तीन बहुत ही यूनिक वे में ट्रेड करेंगे। भाई अगर आप Bharat Jhunjhunwala के साथ हो तो आपको कुछ ना कुछ अलग तो सीखने मिलेगा ही, कुछ ना कुछ यूनिक तो सीखने मिलेगा ही भाई, इसीलिए तो हम हैं। अगर वही सब चीज अगर यूट्यूब पे है, वही मैं हम आपको बता दे तो फिर हम अलग कहां से हुए, राइट। तो ये चीज की गारंटी मैं आपको देता हूं कि पैसे देकर भी आप वो चीज नहीं सीख पाएंगे जो मैं आपको यहां खड़े खड़े यूट्यूब पे फ्री में सिखाता हूं, राइट। और इसका कारण यही है कि मैं आप सब जो हम सब रिटेल ट्रेडर हैं, एक, एक नॉलेज का बहुत बड़ा गैप है, उस गैप को मैं कम करना चाहता हूं, उस गैप को मैं नैरो करना चाहता हूं, राइट। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि ये तीन यूनिक वे। पहला वाला देखिए, लास्ट, लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने आपके साथ प्राइस एक्शन के 10 टेक्निक्स डिस्कस किए थे, 10 important techniques of price action, right. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जाके देखिएगा, वो भी बहुत कमाल का वीडियो है। तो वहां पर हम लोगों ने बात की थी फ्रेंड बिल्डअप की, कि कोई भी, कोई भी ब्रेकअप हो, ब्रेक डाउन होता है या नीचे की तरफ ब्रेकआउट होता है तो वहां पर बिल्डअप होना बहुत जरूरी है। बिल्डअप का मतलब क्या होता है, आपके इंफॉर्मेशन के लिए एक बार मैं यहां पर शेयर कर देता हूं। जैसे यहां पर रेजिस्टेंस है और ये प्राइस रेजिस्टेंस के पास जा रही है, तो ब्रेकआउट करने के पहले यहां प्राइस थोड़ा सा कंसोलिडेट करे और उसके बाद ब्रेकआउट हो। तो ये जो लेवल है फ्रेंड्स, यहां पर जो प्राइस ने थोड़ा टाइम स्पेंड किया उसे हम बिल्डअप बोलते हैं, राइट। और इस बिल्डअप को, ये बुलिश बिल्डअप है कि बेरिश बिल्डअप है, इसे पहचानने का तरीका हम लोगों ने लास्ट वाले वीडियो में, लास्ट दो वीडियो हम लोगों ने बनाया, वो वीडियो जरूर जाके देखिए। तो ये बिल्डअप को और कन्विक्शन के साथ कैसे ट्रेड कर सके, देखिए ये बहुत जरूरी है कि ब्रेकआउट के पहले बिल्डअप हो, ये हमें, हमने देख लिया, बहुत सारे चार्ट्स पे आपको एक्सप्लेन किया। लेकिन अब इस ब्रेकआउट के, इस ब्रेकआउट, इस बिल्डअप पे और कन्विक्शन और आ, हम वो कैसे लाए, भरोसा, और हम वो कन्विक्शन कैसे लेके आए, वो मैं आपको यहां बताना चाहता हूं। तो यहां पर देखिए हम क्या करेंगे कि जैसे ही बिल्डअप हो हम ये देखेंगे कि 21 डे का simple moving average, daily chart है भैया, डेली चार्ट है, ओके, डेली चार्ट है, सिंपल Moving Average 21 डे का सिंपल Moving Average प्राइस के साथ कैचअप करे, राइट। इसका मतलब कि प्राइस जो है वो 20 डे, 21 डे सिंपल Moving Average के पास आ जाए बिल्डअप होते समय। तो देखिए यहां पर ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के सामने बिल्डअप हो रहा है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के सामने यहां पर ये बिल्डअप हो रहा है, और यहां पर बिल्डअप के साथ साथ देखिए ये जो 21 डे का, ये जो लाल रंग की जो Moving Average है, ये 21 डे की Moving Average है, तो ये बिल्डअप के पास ये 21 डे का Moving Average भी आ गया। It is catching up with the 21 day moving average. उसके बाद यहां से ब्रेकआउट और उसके बाद वापस देखिए रिटेस्ट वगैरह, लेकिन यहां पर हमारा कन्विक्शन बढ़ गया कि यहां पर अब 21 डे का Moving Average भी आ गया, राइट। बिल्डअप तो था ही, रेजिस्टेंस के पास बिल्डअप हो रहा था, रेजिस्टेंस के पास ब्रेकआउट हो गया था, फिर वहां पर कंसोलिडेशन हो रहा था। अब हमें साथ साथ में यह दिख रहा था कि प्राइस जो है वो 21 डे Moving Average को सपोर्ट कर रही है, प्राइस जो है वो 21 Moving Average का, का, को, को होल्ड कर रही है। ये एक कन्विक्शन हम लोगों को मिल गया और ये जो बिल्डअप है अभी और भी स्ट्रॉन्ग बिल्डअप हो गया क्योंकि इसके साथ 21 डे का Moving Average भी है। तो हम ये एक चीज देखेंगे कि Moving Average का ये एक एप्लीकेशन है कि बिल्डअप के पास, बिल्डअप के पास कम से कम 21 डे का Moving Average आ जाए। 21 डे के Moving Average से बहुत दूर बिल्डअप नहीं हो, राइट। तो बिल्डअप और 21 डे Moving Average एक दूसरे के साथ कैचअप करे। तो यहां पर देखिए क्या हुआ, अब मैं आपको यही बताने जा रहा था, अच्छा हुआ यहां पर एग्जांपल आ गया। ये देखिए यहां पर बिल्डअप हो रहा था, यहां पर आपको दिखाई दिया बिल्डअप तो हो ही रहा है, लेकिन ये बिल्डअप में, ये बिल्डअप में, ये बिल्डअप में एक चीज की कमी थी। आप यहां पर देखिए ये जो बिल्डअप हो रहा था ये 21 डे Moving Average से थोड़ा सा दूर था। देखिए यहां पर ये जो बिल्डअप हो रहा था 21 डे Moving Average ने इस बिल्डअप को कैचअप नहीं किया था, थोड़ा सा दूर था। तो अब ये देखिए जब बिल्डअप थोड़ा सा दूर था, यहां पर क्या हुआ, ये करेक्शन हो गया।
हो गया ना करेक्शन। मतलब कि ये जो बिल्डअप है ये विदाउट 21 डे मूविंग एवरेज वाला बिल्डअप था। अगर ये 21 डे का मूविंग एवरेज ऐसे करीब आ जाता इसके तो थोड़ा कन्विक्शन आ जाता, लेकिन 21 डे से दूर था ये। ये कम से कम भी यहां से देखिए काफी परसेंटेज दूर है, ये यहां पर देखिए, अ, 7 से 8 10% दूर है ये 21 डे से, 21 डे का मूविंग एवरेज से। तो ये जो बिल्डअप है ये 21 डे के मूविंग एवरेज से दूर है। तो यहां पर देखिए there is a high chance of failure. क्यों? क्योंकि जो मूविंग एवरेज होते हैं वो मीन रिवर्जन पे काम करते हैं। मीन रिवर्जन प्राइस जो होती है वो मीन रिवर्जन पे काम करती है। मीन रिवर्जन का मतलब कि प्राइस जो है अपने मीन को टच करेगी। मीन जो होता है मूविंग एवरेज का, मीन मीडियन मोड हम लोग स्कूल में पढ़ा है। तो अगर प्राइस अपने मीन से दूर हो जाए तो ये भी, ये चीज याद रखिएगा कि price will again come and meet the mean point. अब एक ट्विस्ट मैं लेके आता हूं, ये जो मीन पॉइंट है ना ये हमेशा 21 डे का मूविंग एवरेज नहीं होता है, ये चेंज हो सकता है, राइट। प्राइस के मूवमेंट पे, राइट, अगर प्राइस का मूवमेंट चेंज हो गया, प्राइस की रेंज अगर चेंज हो गई तो प्राइस का मीन भी चेंज हो जाएगा। तो जब जरूरी नहीं है कि 21 डे मूविंग एवरेज को अगर प्राइस 2020 में फॉलो कर रही थी, 2019 में फॉलो कर रही थी, तो सेम स्टॉक का प्राइस जो है 2022 में भी 21 डे के मूविंग एवरेज को फॉलो करे, जरूरी नहीं है। अगर प्राइस की मूवमेंट, प्राइस की रेंज अगर बदल जाती है तो उसका मीन भी बदल जाता है। कोई भी नहीं बताएगा ये बात, किसी को भी पता भी नहीं है, क्योंकि आधा से ज्यादा लोग, आधे से ज्यादा लोग नहीं, निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन दशमलव के लोग जो आपको सिखा रहे हैं आज तक कभी भी सक्सेसफुली ट्रेड नहीं कर पाए। ट्रेडिंग में वो फेलियर थे, इसीलिए आपको सिखा रहे थे। ये सब जो चीजें हैं ना फ्रेंड्स, बहुत बहुत रगड़ रगड़ के सीखिए, नुकसान कर करके सीखिए कि ऐसा क्यों हुआ, क्यों। देखते थे चार्ट्स, देखते थे चार्ट्स कि 2006 में जो मूविंग एवरेज फॉलो हो रहा है, 2008 में मूविंग एवरेज वो वाला क्यों नहीं फॉलो हो रहा है, क्या कारण है, व्हाट इज द रीजन। ये रीजन है कि प्राइस का जब रेंज चेंज होगी, प्राइस की जब मूवमेंट चेंज होगी तो उसका मीन भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, और भी एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं। देखिए नेक्स्ट यहां पर देखिए, ये जो बिल्डअप हो रहा था, ये जो ब्रेकआउट होने के बाद जो बिल्डअप हो रहा था वो 21 डेज से दूर हो रहा था। यहां पर देखिए आप साफ साफ देखिए भैया, ये सब जो चार्ट्स है ना, ये, ये मार्केट ने बनाए हैं। मैं बार बार कहता हूं कि मैंने नहीं बनाए, ऐसा नहीं है कि मैंने बना दिया फोटोशॉप करके, ये सब चार्ट, सबका चार्ट्स के सारे नाम है, कौन से टाइम फ्रेम के चार्ट्स है, सब यहाँ पर दिया हुआ, जाके चेक कर लेना, राइट। तो ये देखिए 21 डे से इसका डिस्टेंस अगर आप देखो तो कितनी दूर था ये। ये देखिए प्राइस जो है, ये जो बिल्डअप हो रहा था, ये 21 डे का Moving Average है और ये बिल्डअप जो है कितनी दूर हो रहा था। फाइनली क्या होता है इसका रिजल्ट आप देखिए, फाइनली इसका रिजल्ट क्या होता है ये देखिए, ब्रेकआउट फेल हो गया, सस्टेन नहीं कर पाया, ऊपर जा नहीं पाया, ब्रेकआउट फेल हो गया। इसका कारण यही है कि प्राइस जो है जो अपने मीन के पास वापस आएगी, राइट, प्राइस जो है अपने मीन के पास वापस आएगी और उस समय हमें यह देखना है कि प्राइस क्या करती है अपने मीन के पास आकर। प्राइस यहां पर रुक जाती है, थम जाती है, प्राइस क्या करती है उस समय प्राइस की एनालिसिस करना है और फिर उसी हिसाब से अकॉर्डिंगली हम लोगों को ट्रेड लेना है। देखिए बार बार एक ही चीज, एक ही चीज मैं आपके साथ रिपीट कर रहा हूं कि बिल्डअप, जहां पर ऐसा बिल्डअप हमें देखना है कि जहां पर उसका Moving Average उसके साथ कैचअप कर जाए, और वैसा बिल्डअप अगर आपको मिलता है जहां पर उसकी Moving Average उसके साथ कैचअप कर जाती है, वो जो बिल्डअप होता है हाई कन्विक्शन बिल्डअप होता है। यहाँ पर देखिए ये जो बिल्डअप है इसके साथ इसकी Moving Average कैचअप कर गई, और ये क्या है 21 DMA, 21 daily moving average की बारे में बात कर रहा हूं, राइट। मैं डेली चार्ट्स की बात कर रहा हूं, मैं 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट के चार्ट की। देखिए मैं नॉइज को ट्रेड नहीं करता, मैं किसी भी टाइम, मैं छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेड नहीं करता। मेरे मैक्सिमम ट्रेड जो होते हैं वो या तो डेली चार्ट पे या वीकली चार्ट पे होते हैं। मैं कभी भी उसके नीचे वाले पीरियड पे ट्रेड नहीं करता, ना ही वीकली चार्ट से ऊपर जाता हूँ। तो मैं एक स्विंग ट्रेडर हूँ और मैं ना तो शॉर्ट टर्म ट्रेड, मेरे, मेरा, मैं उतना स्ट्रेस नहीं ले सकता, ना मैं 24 घंटे कंप्यूटर के सामने बैठ सकता हूँ और प्राइस को ऊपर नीचे जाते देख सकता हूँ, राइट। वो उस तरह का इमोशन बिल्डअप मेरा नहीं है, तो मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग नहीं करता। ना मेरे पास उतना पेशेंट है कि भाई, पेशेंस है उतना कि भैया मैंने खरीदा था दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे में, एक विप्रो का शेयर मैंने खरीदा 1990 में और 1922 तक मैंने होल्ड करके रखा, एक विप्रो का शेयर मुझे बना दिया करोड़पति, राइट। वो पेशेंस भी मेरे पास, वो पेशेंस भी मेरे पास नहीं है। मैं बीच का रास्ता लेता हूँ। देखिए इसका कारण क्या है कि, इसका कारण ये है फ्रेंड्स कि हम अगर लॉन्ग टर्म ट्रेड करते हैं, देखिए थोड़ा सा एक अलग टॉपिक पे जाते हैं, हम अगर लॉन्ग टर्म ट्रेड करते हैं, लॉन्ग टर्म की बात हम करें, लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें, मार्केट कितना डायनामिक है हम जानते हैं। आज से, आज से चालीस साल पहले, फोर्टी इयर्स, फोर्टी इयर्स पहले जब हमारे पापा देवर यंग, जो जब हमारे पापा हमारे एज के थे, देवर यंग, उस समय कोई भी ट्रेंड जब सस्टेन होता था, कोई भी ट्रेंड, चाहे वो बिजनेस का ट्रेंड हो, चाहे वो फैशन का ट्रेंड हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी का ट्रेंड हो, चाहे किसी भी चीज का ट्रेंड हो, राइट, इकोनॉमी में किसी भी चीज का ट्रेंड हो, वो ट्रेंड जो था वो सस्टेन करता था कम से कम 10 से 20 साल, राइट, 10 से 20 साल वो ट्रेंड सस्टेन करता था, चाहे कोई भी ट्रेंड हो।
फिर अब हमारे टाइम पे जब हम आए तो ये जो ट्रेंड सस्टेनेंस का जो पीरियड है ना, ये छोटा होते जा रहा है, छोटा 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 होते जा रहा है। अभी, अभी के टाइम पे, अभी के टाइम पे कोई भी ट्रेंड ऑन एन एवरेज तीन साल से ज्यादा सस्टेन नहीं करता। चाहे आप उसे टेक्नोलॉजी बोल लो, चाहे आप उसे बिजनेस बोल लो, चाहे आप उसे कुछ भी बोल लो, चेंज बहुत फास्ट हो रहे हैं, बहुत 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 फास्ट हो रहे हैं। लोगों के पास अभी तक थ्री जी नहीं है और हम फाइव जी तक पहुंच रहे हैं। आप समझो अभी भी, और six G, seven G, eight G तक टेस्टिंग होने की बातें चल रही है सिंगापुर जैसी जगह पे। तो आप देख रहे हो कि ट्रेंड कहां पहुंच रहा है, कैसे चेंज हो रहा है। तीन साल के अंदर सब कुछ चेंज हो जाएगा। तीन साल के पहले आप जो टेक्नोलॉजी यूज कर रहे थे, तीन साल के बाद वो टेक्नोलॉजी आपके काम नहीं आने वाली, राइट। लोगों को रिप्लेस करके मशीन्स आ रही हैं, पुरानी मशीन्स को रिप्लेस करके नई मशीन्स आ रही हैं, पलक झपकते ही सब कुछ बदल जा रहा है। तो इस अनसर्टन कंडीशन में जहां पर इस तरह की रेवोल्यूशन आ रही है, चाहे वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो, चाहे वो इकोनॉमिकल रेवोल्यूशन हो, चाहे वो सर्विस रेवोल्यूशन हो, कोई भी रेवोल्यूशन आ रही है, कोई भी ट्रेंड तीन से तीन साल से ज्यादा सस्टेन नहीं कर पा रहा। तो मैं लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग अगर करता भी हूं, मैं कोई भी चीज को बाय एंड होल्ड करता भी हूं, तो क्या गारंटी है कि वो जो 40 साल पहले जो ट्रेंड था, जब विप्रो का 40 साल पहले जो ट्रेंड था, लार्सन टुब्रो का जो 40 साल पहले का ट्रेंड था, रिलायंस का जो पहले 40, जो लोग एग्जाम्पल देते हैं, जो फंडामेंटल एनालिस्ट जो होते हैं वो एग्जाम्पल देते हैं कि ये लॉन्ग टर्म का फायदा है, ये लॉन्ग टर्म का फायदा है। आज के टाइम पे वो सब कुछ नहीं चलने वाला मेरे भाई। एक चीज अपने दिमाग में डाल लो। मैं अभी इसी बात पे एक लंबी चर्चा, एक लंबा ऐसे हम लोगों ने इस पे डिस्कस किया था अभी एक कॉन्फ्रेंस में, ये इस चीज पे बहुत गहरी हम लोगों ने चर्चा की थी कि इस तरह से जो डायनामिज्म आ रहा है उस तरह से आपको एक मिडवे होना। अगर आप मुझे बोले यस आने वाले तीन साल में या आने वाले एक साल में या आने वाले छह महीने में आप कहां देखते हो, इस इकोनॉमी को कहां देखते हो, मार्केट को कहां देखते हो, तो शायद मुझे थोड़ा बहुत अंदाजा है और मैं अपने आप को उसी हिसाब से प्लेस कर लूंगा। मैं मीडियम टर्म ट्रेंड को उसी हिसाब से पहचानने की कोशिश करूंगा और अपने आप को मीडियम टर्म ट्रेंड में प्लेस कर लूंगा। मैं मीडियम ट्रेंड, मीडियम टर्म जो ट्रेंड होता है उसे पहचानने का एक्सपर्ट। लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखिए बहुत मुश्किल है, राइट, बहुत मुश्किल। अभी जैसे लोग हैं ना, अभी इंडिया ग्रोथ स्टोरी बोल रहे हैं कि इंडिया का ग्रोथ स्टोरी है, इंडिया की ग्रोथ स्टोरी है, इंडिया की बड़ी ग्रोथ स्टोरी है, राइट। भैया अभी एक चीज समझो, चाइना जो है अभी no covid, zero covid policy है, नो कोविड पॉलिसी, इकोनॉमी उसकी बंद है। जब उसकी इकोनॉमी खुलेगी, जब उसकी फैक्ट्री सारी खुलेगी, जब उसकी प्रोडक्शन सारी खुलेगी, उस समय क्या इफेक्ट आएगा इंडिया पे, ये अभी कोई नहीं बोल सकता। लोग जो इकोनॉमिक्स बड़े बड़े पंडित जो हैं अपना अपना अंदाजा लगाते रहे, लेकिन इट इज अनप्रेडिक्टेबल.
है ना सर? तो क्यों हम आने वाले तीन साल, पांच साल, दस साल के बारे में सोचे, क्यों अपने पैसों को वहां पर हम जाम करके रखें? एक्टिव मैनेजमेंट खुद करना है। और इसीलिए इसीलिए मैं आप सबको यही प्रेरणा देता हूं, यही आप सबको यही चीज के लिए प्रोत्साहित करता हूं कि खुद सीखो, मत डिपेंड करो किसी भी पोर्टफोलियो मैनेजर पे, मत डिपेंड करो किसी भी रिसर्च पे, किसी भी कॉल पे, किसी भी टिप पे मत डिपेंड करो। खुद सक्षम बनो, खुद सीखो। और मैं आपको बता देता हूं कि लॉन्ग रन में ये यूट्यूब चैनल मेरा रहे या नहीं रहे, मैं आपको बताने के लिए रहूं या नहीं रहूं, लेकिन ये मेरी जो बातें हैं वो आपको हमेशा ध्यान में रहनी चाहिए। याद आएगी आपको कि बंदा ये बोल रहा है और कितना सही बोल रहा है ये। अपने आप को अपस्किल करना शुरू कर दो सर, नहीं तो थोड़े दिन के बाद आपकी जगह मशीन ले लेगी। मैं आपको गारंटी के साथ बता देता हूं ये। तो अब हम लोगों ने एक एप्लीकेशन देख लिया कि बिल्डअप के पास, कोई भी बिल्डअप के पास 21 डे का Moving Average का हम लोगों को कैचअप चाहिए। अब नेक्स्ट एप्लीकेशन है 200 दिन। देखिए 200 दिन का Moving Average हम बहुत का का की की कुकू करते हैं और लोगों को 200 दिन के Moving Average के बारे में बात करते हुए बहुत सुना है। अब मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बता रहा हूं और मुझे बताइएगा कि आपने ये एप्लीकेशन पहले देखी है कि नहीं देखी है, राइट। हम जानते हैं कि support and resistance moving average काम आते हैं, और अगर आपने हमारा सपोर्ट रेजिस्टेंस वाला वीडियो देखा है, अगर हमारा प्राइस एक्शन वाला वीडियो देखा है, तो आपने ये चीज हमेशा देखा होगा कि हम हमेशा एक जोन की बात करते हैं कि सपोर्ट रेजिस्टेंस हमें मार्क करना है तो एक जोन में मार्क करना है। तो Moving Average, अगर हम, मैं आपको कहता हूं 200 दिन का Moving Average एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, तो हम Moving Average को एक सिंगल लाइन, एक फिक्स्ड लेवल की तरह कैसे यूज करें? आंसर मी दिस। जब हम बात करते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस का एक जोन होगा, it can not be a single line. बार बार मैंने आपके साथ ये बात की है, बार बार ये डिस्कशन किया है, बहुत जगह बहुत लोग कहते हैं, लेकिन जब Moving Average की बात आती है तो भाई हम 200 दिन का Moving Average को पकड़ के क्यों बैठ जाते हैं? वो भी तो एक सिंगल लाइन ही है। 200 दिन का Moving Average ऐसा ही तो कुछ दिखेगा, इस तरह से तो दिखेगा, तो ये सिंगल लाइन ही तो है। अब इस सिंगल लाइन को हम जोन में बदल देंगे। कैसे? चलिए एक सिस्टम क्रिएट करते हैं जहां पर हम Moving Average और प्राइस एक्शन की मैरिज करा देते हैं, इनकी शादी करा देते हैं, इनका अफेयर करा देते हैं और एक डायनामिक, एक डायनामिक तरीका ढूंढते हैं ट्रेड करने का। भाई साहब ठीक से समझना और बताना कि कहीं सीखा है कि नहीं।
हमने क्या किया, ये देखिए, ये नॉर्मल है, नॉर्मल तरीका, नॉर्मल आम जिंदगी, मेंटल जिंदगी, आम जिंदगी, प्रो RSI जिंदगी, आम जिंदगी और जिंदगी विद Bharat Jhunjhunwala बहुत अलग होती है। गारंटी मैं बता देता हूं आपको, वो चीज का गारंटी है। यहां पर देखिए एक चीज कि we know that कि this is a strong support area, ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। क्यों? हम जानते हैं क्या कारण है ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया का, कि देखिए पहले ये एरिया रेजिस्टेंस का एरिया था, पहले ये एक एरिया रेजिस्टेंस का एरिया था, अब ये रेजिस्टेंस टूटता है, अब ये सपोर्ट का एरिया बन जाता है। तो ये क्या है मेरे दोस्त, ये है SR flip, right, SR flip. और मैंने आपको बताया था कि एसआर फ्लिप जो होता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस फ्लिप जो होता है, ये सबसे important, one of the best one of the most important zone होता है, क्योंकि ये इसने दोनों रोल देखे हैं, इसने बुरा अच्छा सब कुछ देखा है, राइट। ये एक बहुत स्ट्रांग एरिया है। अब, अब इस एरिया के साथ हम करते हैं कुछ मजा। अब हम देख रहे हैं, हमने यहां पर क्या किया, देखिए जैसे मैंने आपको कहा कि Moving Averages का भी जोन बना देंगे, तो हमने यहां पर एक Moving Averages का बैंड बना दिया और हम लोगों ने यूज किया है ईएमए। अब हम लोगों ने यहां पर 200 पीरियड का ईएमए यूज किया है और इसका एक बैंड बना दिया, एक हाई का, 200 पीरियड के हाई का बैंड बना दिया, 200 पीरियड के लो का बैंड बना दिया, राइट। अब हमें एक जोन मिल गया, अब हमें एक कुशन मिल गया, अब हमें एक पिलो मिल गया जो हमारे प्राइस के साथ खिलवाड़ कर सकता है, राइट। तो अब यहां पर देखो कि ये तो जोन इंपॉर्टेंट जोन था, प्राइस एक्शन से हमें पता चल गया, लेकिन साथ साथ में मेरे भाई यहां पर ये Moving Average की लहर भी आ गई। ये लाल दुपट्टा लहराते लहराते, लाल मैंने भी पहना है, ला, लाल दुपट्टा लहराते लहराते आ गई Moving Average. ओ लाल दुपट्टे वाली तेरा नाम तो बता, मेरा नाम है 200 दिन के Moving Average का हाई लो का बैंड। यहां पर प्राइस एक्शन के साथ साथ ये 200 दिन के Moving Average का बैंड भी आ गया। मेरा कन्विक्शन और बढ़ गया कि भाई ये लेवल तो है, अब एक स्ट्रॉन्ग लेवल की तरह काम करेगा। मैंने बोला ना कि दोनों का फेयर करा देते हैं, दोनों की मैरिज करा देते हैं और फिर रिजल्ट बहुत अच्छा है, प्यार ही प्यार। और यहां पर देखिए मूवमेंट है ना, मजेदार चीज। जैसे मैंने आपको कहा ना कि सिर्फ नजरिया बदलना है, टूल्स सेम है, मैं कुछ स्पेशल टूल्स आपको नहीं सिखा रहा हूं। वही कैंडलस्टिक, वही प्राइस एक्शन, वही सपोर्ट रेजिस्टेंस, वही Moving Average, वही RSI, सब कुछ वही है, बस थोड़ा सा ट्विस्ट ला दीजिए, मैजिक मसाला मैगी का, राइट। यही है मेरा काम, यही काम मैं करता हूं। यहां पर देखिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट हुआ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट, एंड देन यहां पर रीटेस्ट, ब्रेकआउट के बाद रीटेस्ट, रीटेस्ट के साथ साथ हमें क्या मिलता है, ये लाल दुपट्टे वाली यहां पर भी आ गई, यहां पर ये मूविंग एवरेज का कुशन भी मुझे मिल गया। तो यहां पर इस रीटेस्ट पे मेरा कन्विक्शन और बढ़ गया, क्योंकि अब यहां पर मेरे पास दो दो सिग्नल है। एक तो, तो ये जो रीटेस्ट का सिग्नल है, जो रेजिस्टेंस था अब वो सपोर्ट बन रहा है। दूसरा यहां पर ये मूविंग एवरेज का कुशन भी आ गया। इसका मतलब ये एक strong support area, strong support area, conviction बढ़ गया, शांति मिल गई कि हाँ सपोर्ट करने के लिए है लोग हमारे पास, अकेला नहीं हूं मैं, है सपोर्ट करने के लिए लोग, यहां पर शांति मिल गई। आते हैं नेक्स्ट, देखिए एकदम जबरदस्त। और यहां पर इस चीज को समझने की कोशिश करिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज, राइट। प्रेजेंटेशन की चिंता मत करिए, प्रेजेंटेशन आपको चाहिए तो आपको सिर्फ एक काम करना पड़ेगा हमारे लिए। अगर आपको ये प्रेजेंटेशन चाहिए तो प्रेजेंटेशन हम आपको दे देंगे, आपको ये वीडियो शेयर कर देनी है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देनी है। कहां पर? व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, सब जगह आप हो, राइट। शेयर कर दो, बस ये वीडियो को शेयर कर दो, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर दो, फैमिली के ग्रुप पे, कॉलेज के ग्रुप पे, कोलीग के ग्रुप पे, ऑफिस के ग्रुप में शेयर कर दो। और उसके बाद हमें एक स्क्रीनशॉट भेजो कि सर मैंने आपकी वीडियो शेयर कर दी। तो हमारा जो बंदा है जो इस नंबर को यूज करता है nine seven four eight one seven double three double three, इस नंबर को जो हमारा बंदा यूज करता है वो आपको इस ये वाली प्रेजेंटेशन जो अभी आप देख रहे हो ये तुरंत आपको भेज देगा। रखिए अपने पास रेफरेंस के लिए, बार बार रेफर करिए और प्रेजेंटेशन को शेयर करिए, वीडियो को शेयर करिए, बस शेयर करते रहिए, राइट। एक आपके पास जाए, आगे बहुत लोगों को पहुंचाइए, उनको बोलिए और पहुंचाए, उनको बोलिए और पहुंचाए। और मैं आपको गारंटी बोलता हूं, हम बढ़ेंगे तो आपको साथ में लेके बढ़ेंगे ऊपर, ये मेरी गारंटी है, ये मेरी पक्की गारंटी है, राइट। तो ये देखिए क्वेश्चन, यहां पर देखिए क्या हो रहा, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मजेदार चीज है, एप्लीकेशन है ये मूविंग एवरेज की। यहां पर देखिए फ्रेंड्स, ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो है वो टूटा, प्राइस आके रिटेस्ट करती है। अब हम रिटेस्ट पे बाई करते हैं, जनरली रिटेस्ट पे बाई करते हैं। यहां पर क्या हुआ फ्रेंड्स, ये देखिए, ये इस सपोर्ट को तोड़ दी, लेकिन सपोर्ट को तोड़ने के बाद यहां पर देखिए क्या हुआ, मैं ठीक से आपको दिखाता हूं। यहां पर, यहां पर हुआ कुछ मजेदार गेम। ये सपोर्ट को यहां पर तोड़ने के बाद ये जो क्लोज हुआ है ना फ्रेंड्स, ये इस लेवल के नीचे क्लोज, लेकिन ये मूविंग एवरेज का क्वेश्चन था, प्राइस को वापस ऊपर की तरफ पुश कर दी, प्राइस को इस यहां पर भले इस लेवल के नीचे क्लोज हुआ, लेकिन मूविंग एवरेज ने प्राइस को ढकेल दिया ऊपर कि भैया तू ऊपर जा, तेरा तो ऊपर का रास्ता है, नीचे तेरे को नहीं जाना है, मैं नीचे बाहें फैलाए तेरे लिए खड़ी हूं। और प्राइस नीचे आता है, डुबकी खा के झपका के वापस ऊपर चले जाता है। तो देखिए अगर आप सिर्फ आइसोलेशन में ट्रेड कर रहे होते प्राइस के ऊपर तो यहां पर आपकी एग्जिट हो जाती, लेकिन मूविंग एवरेज होने के वजह से आपका कन्विक्शन बढ़ गया कि नहीं, मूविंग एवरेज ने तो सपोर्ट ले लिया, एक सेशन और देखते हैं, अगर मूविंग एवरेज को तोड़ देगा तो कल निकल जाएंगे, एक सेशन और देखते हैं। और बस वो आप देखो, भरोसा रखो अपनी एनालिसिस पे, भरोसा रखो सपोर्ट पे, भरोसा रखो मूविंग एवरेज पे। सही तरीके से इस्तेमाल किया हुआ टूल कभी भी आपको धोखा नहीं देगा। And then there you go, strong movement मिली। यहां पर भी देखिए सेम एकदम सेकंड कंफर्मेशन लेयर की तरह काम करता है। जैसे मैंने आपको कहा कि कंफर्मेशन लेयर, जितनी कंफर्मेशन, जितने चिप्स, जितने कंफर्मेशन के तरीके आप अपने जेब में रख सकते हो, जितने तरीकों से आप अपने, अपने ट्रेड को कंफर्म कर सकते हो, उतना कन्विक्शन आपको आएगा ट्रेड लेने में। देखिए ब्रेकआउट हुआ, स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है, है ना। उसके बाद ये गिरता है एकदम, जैसे जिस तेजी से ऊपर गया उसी तेजी से नीचे आया। अब यहां पर फ्रेंड्स देखिए, यहां पर ये प्रीवियस रेजिस्टेंस के पास आया तो है, हम जानते हैं कि ब्रेकआउट हो गए, रिटेस्ट हो रहा है, लेकिन फ्रेंड्स एक बात बताओ, एक सिंपल सी बात एज ए ट्रेडर, भाई मैं भी यही सोचूंगा और मैं भी यही फील करूंगा कि भैया ये इतने स्पीड में नीचे आया, अब मैं कैसे इस चीज पे कन्विक्शन लेके आऊं, या मैं कैसे इस चीज पे भरोसा करूं कि भैया इतनी स्पीड में आने के बाद ये जो लेवल है ये बच जाएगा, ये टूटेगा नहीं। यहां पर नीचे मूविंग एवरेज भी है, मूविंग एवरेज होने के कारण थोड़ा कन्विक्शन है कि अगर ये लेवल टूटेगा तो मूविंग एवरेज है वो उसको रूम देगी, वो उसको सपोर्ट देगी। और देखिए ऐसा ही हुआ, वो उसको रूम देती है, वो उसको सपोर्ट देती है, एंड देन प्राइस ऊपर की तरफ चला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट छोटा सा चेंज अगर आप अपनी ट्रेडिंग में कर दो तो ट्रेडिंग में बहुत बड़ा रिजल्ट में चेंज आता है। मेथड में थोड़ा सा चेंज, रिजल्ट में बड़ा change, right. This is what it looks like. बहुत जबरदस्त मूवमेंट में एवरेज, और ये सेम रेजिस्टेंस जोन की तरह भी काम करता है, एग्जैक्टली सेम रेजिस्टेंस। देखिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन टूटता है, राइट, और ये वापस आता है, और यहां पर देखिए दो सौ दिन का मूविंग एवरेज किस तरह से रेजिस्टेंस की तरह, वही बैंड है, वही लाल दुपट्टे वाली है, किस तरह से ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम किया यहां पर भी, and then it acted as a strong resistance at this point also.
है कि नहीं? तो भाई मैंने कहा ना, आप जाके न्यूमरस चार्ट पे इस चीज को देखो, इस चीज को समझो, इस चीज को प्रैक्टिस करो और उसके बाद आपको अपने आप कन्विक्शन आने लगे। तो दो तरीके हम लोगों ने देख लिए Moving Averages को अलग तरीके से यूज करने का। अब जैसे मैंने आपको कहा था कि गोल्डन क्रॉस और डेथ क्रॉस का जो सिस्टम है वो हम कैसे यूज करेंगे, तो उसको यूज करने का एक अलग तरीका है। आइए अब उसको देखते हैं और सही सही मायने में आप देखिएगा और आपका पूरा परसेप्शन चेंज हो जाएगा Moving Averages के पास, और गोल्डन क्रॉस और ये जो डेथ क्रॉस को यूज करने का तरीका, ये परसेप्शन भी आपका चेंज होगा। ये देखते हैं। और फ्रेंड्स आगे बढ़े उससे पहले आप हमारा एक मेंटरशिप प्रोग्राम भी है जो बहुत लोग जो सीखने को इच्छुक होते हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन रेलेवेंट होगी। ये स्टॉक क्लब हमारा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू हम अपनी मेंटरशिप देते हैं। मेंटरशिप बेसिकली आपको तैयार करते हैं टेक्निकल एनालिसिस में। टेक्निकल एनालिसिस को पूरी तरह से सिखाते हैं आपको। आपको थोड़ा सा बेसिक स्टफ आना चाहिए। बेसिक स्टफ से मेरा मतलब है कोई भी ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर आपको ऑपरेट करना आना चाहिए, बस उतना ही आना चाहिए, बाकी हम संभाल लेंगे। आ, इस आ, इस प्रोग्राम में बेसिकली ये मेंटरशिप जो प्रोग्राम है ये 80 आवर्स का प्रोग्राम है। 80 आवर्स में जितने भी लर्निंग पार्ट हैं वो हम लोगों ने वीडियो में रिकॉर्ड करके रखे हैं और आपको जैसे ही आप प्रोग्राम को एनरोल करते हो आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे, आपके पास सारे वीडियो डिलीवर हो जाएंगे। आपको वीडियो अपनी पेस में देखनी होती है। उसके बाद हमारी मीटिंग्स होती है, यहाँ पर हमारी लाइव मीटिंग्स होती है जहाँ पर हम आपके डाउट्स जो हैं उनको एड्रेस करते हैं। आपके जितने भी डाउट्स हैं, डाउट क्लियरिंग जितनी भी होती है उसको एड्रेस करते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इंडाइसिस पे, स्टॉक्स पे, कमोडिटीज पे, सेक्टर पे, फॉरेक्स एंड क्रिप्टोस पे, ग्लोबल मार्केट्स पे, इन सब पे हमारी लगातार डिस्कशन होती है, लगातार आपको हैंड होल्डिंग मिलती है, लगातार आपको इन स्टॉक्स को, इन सब एसेट क्लासेस को कैसे अप्रोच करना है ये सब हम बताते हैं। हमारे जितने भी स्कैनर्स हैं, हमारे जितने भी वॉच लिस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है, हमारा जो मार्केट टाइमिंग मॉडल है वो भी हम आपके साथ शेयर करते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे रिवीजन कैप्सूल्स जो होते हैं वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। एक साल का प्रोग्राम है फ्रेंड्स, और एक साल के अंदर मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि अगर आप मेरे बताए हुए रास्ते पे चलो तो एक साल के अंदर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने लगेंगे। ट्रेड बुक फ्रेंड्स, ये हमारे ट्रेड खुद के ट्रेड होते हैं जो हम आपके साथ शेयर करते हैं, जिससे आपको पता चले कि आपको किस तरह से अपने आप को मार्केट में प्लेस करना है। ई मीट यहां पर है फ्रेंड्स, ई मीट यानी कि वन टू वन आपके साथ मीटिंग, जहां पर हम आपके चैलेंजेस को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स उसके साथ साथ हमारे पास कुछ छोटे प्रोग्राम्स हैं जो कि हम शॉर्ट कोर्सेज बोलते हैं। ये छोटे प्रोग्राम्स भी वीडियो प्रोग्राम्स हैं। यहाँ पर हम कुछ आपको हैंड होल्डिंग नहीं देते, ये सेल्फ लर्निंग प्रोग्राम है। और ये आप सच्ची मानो, ये सी पैड प्रोग्राम और ये वाला प्रोग्राम इंट्राडे ट्रेडिंग वाला प्रोग्राम, ये दोनों प्रोग्राम हमारे बहुत ज़्यादा फेमस प्रोग्राम है। बहुत लोगों ने इन प्रोग्राम्स को एनरोल किया है और बहुत अच्छी इसका फीडबैक मिल रहा है। वीएसए भी बहुत अच्छा प्रोग्राम है, ये भी बहुत लोग एनरोल करते हैं। भले आप बॉलिंजर बैंड मत करिए, लेकिन अगर आप अपने आप को अपस्किल करना चाहते हो, अगर आपके पास एग्जिस्टिंग नॉलेज है, आपको लगता है कि नहीं मैं अपने आप को अपस्किल करना चाहता हूं, या आप पहले देखना चाहते हो कि ये सब प्रोग्राम करके आपको क्या फायदा होता है, उसके बाद आप मेंटरशिप पे जाना चाहते हो, तो वो भी आप कर सकते हो। अभी थोड़े दिन के लिए हम लोगों ने आपके लिए एक सुविधा बनाई रखी है कि अगर आप कोई भी छोटा प्रोग्राम लेते हो और छोटा प्रोग्राम लेने के एक मंथ के अंदर, वन मंथ के अंदर अगर आप अपना मूड बनाते हो मेंटरशिप में अपग्रेड करने के लिए, तो हम आपको मेंटरशिप में अपग्रेड कर देंगे। छोटे प्रोग्राम से जितना आपने पेमेंट किया है छोटे प्रोग्राम के लिए, उतना हम आपका जो पेमेंट मेंटरशिप की फ़ी है उसे डिडक्ट कर देंगे पेमेंट, एंड आप अपने आप को अपग्रेड कर सकते हो। एक महीने के लिए हम आपको ये, एक महीने के अंदर आपको ये डिसीजन लेना है। अगर आप एक महीने के बाद डिसीजन लेते हो तो हम आपकी मदद नहीं कर पाएंगे। तो बस आप समझ लीजिए, एक महीना मेरे ख्याल से बहुत होता है अपना माइंडसेट जचाने के लिए कि आपको क्या करना है। और साथ ही साथ देखिए फ्रेंड, अगर आप रिजल्ट की बात कर रहे हो तो ये हमारे मेंटर्स मेंटीज की रिजल्ट्स हैं। यहाँ पर इनकी ट्रेडिंग की कैपेबिलिटी, यहाँ पर उनकी ट्रेडिंग की आप देख सकते हैं कि किस तरह से वो ट्रेड करते हैं। ये रिजल्ट्स यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कुछ यहाँ पर बताने के लायक नहीं है, आपके पास ये प्रेजेंटेशन होगा, देख लीजिएगा। एक दस तिरपन चालीस हजार, यहाँ पर देखिए ये, ये नाइन्टी थ्री थाउजेंड, राइट, पंद्रह हजार, ये सब एक तेईस, राइट, ये सब हमारे जो ट्रेडर हैं ये उनके ट्रेड्स हैं और उनके ट्रेड्स को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, राइट। सीखने के बाद फ्रेंड्स बहुत it it's a matter of time कि आप अपने लगाए हुए पैसों को आराम से वापस मार्केट से ले सकते हो, लेकिन ये कैपिटल चाहिए फ्रेंड्स। देखिए मैं आ, आपके साथ एक और इम्पॉर्टेंट डिस्कशन करता हूँ थोड़ी देर बाद, आ, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि बहुत लोग जो होते हैं वो stock market में घुसते हैं, उनके पास कैपिटल की कमी होती है। फ्रेंड्स देखिए, छोटे कैपिटल जिनके पास होते हैं आ, और जो चाहते हैं कि मार्केट से उनको बड़ा पैसा मिले, वो थोड़ा सा तकलीफ हो जाता है, क्योंकि देखिए पैसों से ही पैसा कमाया जा सकता है। Let me be very very frank with you, right. मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो कि बोलते हैं कि प्रोग्राम आपका जो हम इंस्टॉलमेंट में करना चाहते हैं या शॉर्ट प्रोग्राम्स को भी इंस्टॉलमेंट में करना चाहते हैं, तो मैं हमारी टीम के साथ जब हम डिस्कशन करते हैं तो हम ये ज़रूर सोचते हैं कि भाई अगर ये बंदा अगर कोई शॉर्ट प्रोग्राम जो छः हज़ार का प्रोग्राम है वो भी इंस्टॉलमेंट में करना चाह रहा है तो ऑफकोर्स इसके पास कैपिटल की कमी है, और कैपिटल की कमी अगर है तो how would he trade in the markets, market में कैसे ट्रेड करेगा, राइट। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट इज कैपिटल. एक कैपिटल बनाइए, सस्टेनेबल कैपिटल बनाइए जिससे आप मार्केट में ट्रेड कर सको और उसके बाद आप कोई भी कोई भी प्रोग्राम करो। दूसरा, quick get rich schemes, option trading, option selling, option buying, ये सब में मत जाए। छोटे कैपिटल वालों को ये ये चीज़ जो है ना बहुत इजीली ड्रिवन अवे करती है। अगर आपके पास आज के टाइम पे समझिए एक लाख रुपए हैं, एक लाख रुपए आपके पास हैं आज के टाइम पे, और आप जाते हैं ऑप्शन में ट्रेड करने, ऑप्शन में ट्रेड करने जाते हैं, मैं आपको बताता हूं 90% प्रोबेबिलिटी है कि एक लाख रुपए आप खो दोगे। 90% प्रोबेबिलिटी, पूरा कैपिटल जीरो कर दोगे। मत जाइए सब स्कीम में मत जाइए, ऑप्शन trading अलग गेम है, राइट। वो आपको जो बताते हैं ना लोग कि ऑप्शन बेच के अनलिमिटेड पैसा कमाया जाता है, बड़े जो ट्रेडर होते हैं वो ऑप्शन बेचते हैं, सब देखिए सब फालतू बात। पैसे चाहिए, ऑप्शन बेचने के लिए पैसे चाहिए, उस पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने के लिए पैसे चाहिए, नए पोजीशन बनाने के लिए पैसे चाहिए, उसको मैनेजमेंट करने के लिए पैसे चाहिए। तो बात समझिए फ्रेंड्स, मैं किसी को डिमोरलाइज करना नहीं चाहता। यस, आपको नॉलेज चाहिए, ऑफ कोर्स नॉलेज, अगर आप सोचते हो कि पहले मैं नॉलेज लूँ उसके बाद धीरे धीरे जब कैपिटल आएगी मैं सीख लूँगा, that is a different thing all together. लेकिन अगर आपके पास लिमिटेड कैपिटल है तो प्लीज़ उसको ये ऑप्शन ऑप्शन में मत जाइए, पैसे अपने बर्बाद कर लेंगे। मैं मैंने घाट घाट का पानी पिया है सर स्टॉक मार्केट में, 2006 से हूँ इस मार्केट में, मैंने घाट घाट का पानी पिया है। तो मत जाइए सर। आप जिनके पास लिमिटेड कैपिटल है उनसे तो खास कर मैं बोलता हूं कि इस कैपिटल्स को या तो प्रिजर्व करके रखिए या सीखने में इन्वेस्ट करिए, और सीख कर जब आपके पास 3 4 5 लाख रुपए हो जाए उसके बाद आप मार्केट में ट्रेड करिए। और 10 साल का एक्सपीरियंस, कम से कम मार्केट में 10 साल का एक्सपीरियंस होने के बाद, 10 साल का एक्सपीरियंस होने के बाद ही डेरिवेटिव मार्केट में कदम रखिए, मत करिए। एज अ फ्रेंड मेरी बात ये मान लीजिए, आप अपना बहुत बड़ा नुकसान बचा लोगे, ठीक है। तो आइए अब नेक्स्ट जो है वो एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर देखिए, एक और मस्त मजेदार चीज जो हम डिस्कस कर रहे थे कि अब तीसरा जो पॉइंट है वो होता है बैलेंस और moving averages जो होता है वो बैलेंस जोन क्रिएट करता है। अब ये बैलेंस जोन क्या होता है, देखिए इसके पीछे भी मस्त कहानी है। आज का सेशन थोड़ा लंबा होगा, दिवाली स्पेशल सेशन है तो थोड़ा सा टाइम लीजिए, मजेदार बात करते हैं। ये बैलेंस जोन और इम्बैलेंस जोन क्या होता है, देखिए जब भी प्राइस, जब भी प्राइस किसी जोन से ब्रेकआउट करती है, ये प्राइस, ये एक रेजिस्टेंस जोन है और प्राइस इस रेजिस्टेंस जोन के पास होवर कर रही है। अब यहां से प्राइस ब्रेकआउट करती है, यहां पर जो प्राइस होवर कर रही थी तो ये प्राइस बैलेंस, राइट, बैलेंस में थी। अब जब ये ब्रेकआउट करके मूव कर रही है स्पीड में, तो यहां पर जो प्राइस है इम्बैलेंस हो गई।
अब इस इम्बैलेंस को वापस बैलेंस होना पड़ेगा, तो ये प्राइस को वापस बैलेंस में आना पड़ेगा और फिर वो वापस इम्बैलेंस होगा। ये बैलेंस इम्बैलेंस बैलेंस इम्बैलेंस जो है वो स्टॉक करते रहते हैं, ठीक है। अब आइए थोड़ी सी एक एडवांस चीज के बारे में बात करते हैं। देखिए आज दिल खोल के मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, थोड़ी सी लंबी वीडियो बनेगी, उसके लिए एक्सक्यूज करिएगा, लेकिन आज आपके साथ बहुत बात करने की इच्छा हो रही है। आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा, एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस। भाई देखिए भाई, मैं, मैं एक सीएमटी हूं, मैंने सीएफटी भी की है, मैंने एमएसटीए भी किया है और मैंने एमएफटीए भी किया है। ये एमएफटीए जो एक, ये एमएफटीए जो होता है वो एक पीएचडी के बराबर होता है, राइट। यहाँ पर आपको अपना रिसर्च पेपर सबमिट करना पड़ता है टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। तो मैंने एमएफटीए भी किया और ये टेक्निकल एनालिसिस की तीनों सबसे प्रेस्टीजियस जो डिग्रीज सर्टिफिकेशन ये सब है मेरे पास। वहां पर जो ये जो करिकुलम की जो किताबें हैं वहां पर बड़े-बड़े पंडित ये एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस के ऊपर बहुत डिबेट करते हैं। जब मैं पढ़ता था एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, वो कहते थे दो, दो स्कूल है जो मानते हैं मार्केट एफिशिएंट होता है और एक स्कूल होता है जो मानते हैं मार्केट एफिशिएंट नहीं होता है। मैं, मैं मानता हूं market at a time efficient होता है और एट ए टाइम एफिशिएंट नहीं भी होता है। अब एफिशिएंट और अनएफिशिएंट का मतलब क्या? देखिए, हो सकते हैं कि बहुत सारे हमारे सीएमटी के मित्र जो हैं वो हमसे इस बात को लेकर नहीं अग्री हो, मत होइए। मैं यहाँ पर किसी को खुश करने के लिए नहीं हूँ, मैं यहाँ पर अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए हूँ जो मैंने मार्केट में अपना पिछवाड़ा रगड़ रगड़ के बनाया है। कोई भी स्टॉक, कोई भी स्टॉक जब डिमांड और सप्लाई को, कोई भी स्टॉक मूव होगा डिमांड और सप्लाई से, जब डिमांड और सप्लाई का इम्बैलेंस होता है, जब कोई भी स्टॉक एफिशिएंट नहीं होता, इसमें मूव होने का स्कोप होता है।
एक लेवल पे आकर, एक लेवल पे आकर जब ब्रेकआउट हो जाता है, समझिए यहां पर, यहां पर ये स्टॉक जो है एक असेंडिंग ट्रायंगल बना रहा है और यहां पर वॉल्यूम भी बहुत कम है, राइट। यहां पर वॉल्यूम, अगर मार्केट एफिशिएंट होगा तो मार्केट से कोई भी पैसे नहीं कमा पाएगा। ये देखिए यहां पर डिमांड और सप्लाई जो है वो बराबर नहीं है, इम्बैलेंस हो रहा है। इम्बैलेंस कैसे? क्योंकि हर एक लेवल पे बाइंग आ रही है, तो ये इम्बैलेंस हो गया। इम्बैलेंस होने के वजह से कोई बड़ा आदमी इसे बाई करता है या इस पे और अगर हम डिमांड का प्रेशर डालते हैं तो ये क्या होता है, ये ब्रेकआउट हो जाता है, ब्रेकआउट हो जाता है, ये ब्रेकआउट हो जाता है। अब जब ये ब्रेकआउट हो जाएगा तो ये एक ही गति में नहीं चलेगा, राइट। स्टॉक साइकिल्स में मूव करते हैं इस तरह से, ये एक ही गति में नहीं चलेगा, ये यहां पर वापस रुकेगा, राइट। तो ये यहां पर ये हो गया इंबैलेंस। अब यहां पर इसको बैलेंस करने के लिए वापस आएगा, जैसे मैंने आपको कहा। तो this is when the stock is not following efficient market hypothesis. यहां पर अभी एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस काम नहीं कर रहा है, क्योंकि यहां पर थोड़ा सा डिमांड का प्रेशर आते ही स्टॉक ऊपर जाएगा। जब ये ऊपर की तरफ जाएगा तो वो धीरे-धीरे जितनी भी इंफॉर्मेशन है जिस वजह से ये स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है, चाहे अर्निंग्स रिपोर्ट है, चाहे कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च है, चाहे कोई बहुत अच्छा कोई न्यूज है, चाहे कोई सीईओ चेंज हो गया है, जैसे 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 वो इंफॉर्मेशन एब्जॉर्ब कर रहा है, ये स्टॉक एफिशिएंट होते जा रहा है। एफिशिएंट एनवायरनमेंट में आपका पैसा नहीं बनेगा। जब स्टॉक इनएफिशिएंट होता है तब आपका पैसा बनता है। थोड़ा सा एडवांस है, इसके पीछे मैंने बहुत रिसर्च की है, पेपर लिखा हूं, पेपर सबमिटेड है, बहुत जल्दी अप्रूव होके एक पीएचडी भी आ जाएगी। ये है एफिशिएंट और इनएफिशिएंट की कहानी। तो कभी भी मार्केट एक टाइम पे एफिशिएंट और इनएफिशिएंट दोनों नहीं रहता है। एक स्टॉक एफिशिएंट भी होता है, एक स्टॉक इनएफिशिएंट भी होता है। अब चाहे जितने भी बड़े-बड़े पंडित हों, चाहे जितने भी बड़े-बड़े ट्रेडर्स हों, चाहे जितने भी बड़े-बड़े राइटर्स हों, आप इसको मानो नहीं मानो, आई रियली डोंट केयर, क्योंकि मेरे हिसाब से ऐसे ही चलता है। और मैंने आपको बता भी दिया, राइट। इसके ऊपर मैंने कम से कम 130 140 पन्ने की हाइपोथेसिस लिख रखी है अच्छी तरह से बैक टेस्ट कर। तो अब हम आते हैं, भाई इतना ज्ञान हम लोगों ने आपके साथ बांटा तो क्या कारण है। अब हम आते हैं कि Moving Average जो होता है वो आपको जो इनएफिशिएंट जोन्स के बारे में बताता है जहां पर पैसा बनता है, और दो Moving Average को यूज करके हम ये वैल्यू एरिया खोजेंगे जो कि पैसा बना सकता है। अब आइए देखते हैं। देखिए जब ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट हुआ तो ये स्टॉक एफिशिएंसी के तरफ जाने लग गया, इसमें इम्बैलेंस क्रिएट हो गया। अब ये वापस इनएफिशिएंसी की तरफ जाएगा, बैलेंस क्रिएट करेगा। बैलेंस कहां पर क्रिएट हो रहा है मेरे भाई? जो गोल्डन क्रॉस की हम बात कर रहे हैं वो दोनों जोन के बीच में बैलेंस क्रिएट हो रहा है। देखिए breakout, now it creates a balance, ये दोनों के बैलेंस बीच में यहां पर बैलेंस क्रिएट करके वापस ऊपर, फिर नीचे आता है बैलेंस क्रिएट करके वापस ऊपर, फिर नीचे आता है बैलेंस क्रिएट करके वापस ऊपर। है मजेदार चीज, कुछ खुला बोलते ना बेटा मुंह में लड्डू फूटा, वो एक ऐड है ना, तो ये वही ऐड आपके सामने मैं दिखा रहा हूं। बैलेंस, ये वैल्यू एरिया है, ये वैल्यू जोन है, ये बैलेंस जोन है जो इम्बैलेंस मूव को बार बार बैलेंस करती है। स्टॉक जो है वो अपने इम्बैलेंस मूव को एफिशिएंट से इनएफिशिएंसी, फिर एफिशिएंट, फिर इनएफिशिएंसी, फिर एफिशिएंट, फिर inefficiency, imbalance balance, imbalance balance, imbalance balance, ये साइकिल स्टॉक जो है अप ट्रेंड में और डाउन ट्रेंड में रिपीट करते रहेगी। और जैसे ही ये बैलेंस इम्बैलेंस का जो गणित है वो बिगड़ जाता है तो वो इस स्टॉक के ट्रेंड पे एक रेड फ्लैग होता है। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, यहां पर देखिए नेक्स्ट एग्जांपल क्या हो रहा है। ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट होते ही स्टॉक जो है इम्बैलेंस हो जाता है, मतलब कि इनएफिशिएंट हो जाता है। यहां पर, यहां पर देखिए फ्रेंड्स, कुछ ना कुछ हुआ जिस कारण से स्टॉक ब्रेकआउट होता है। कोई न्यूज, कोई अर्निंग्स, कुछ भी हुआ, स्टॉक ब्रेकआउट होता है तो स्टॉक जो है वो एफिशिएंसी की तरफ जाने लग जाता है, स्टॉक जो है इम्बैलेंस हो जाता है और उसके बाद इस स्टॉक को बैलेंस होना होता है। बैलेंस कहां होता है? इसी वैल्यू एरिया में आके बैलेंस होता है। और उसके बाद देखिए यहां पर बैलेंस होकर वापस ऊपर की जर्नी।
हमने Moving Average को और किसी चीज में इस्तेमाल किया, ना क्रॉसओवर देख रहे हैं ना कुछ देख रहे हैं, हम Moving Average को एज अ बैलेंस जोन देख रहे हैं कि यहां पर आकर स्टॉक जो है वापस इनएफिशिएंट हो जाए, वापस यहां पर जो है बैलेंस मिल जाए और फिर यहां से इम्बैलेंस की तरफ बढ़े, यहां से वापस स्टॉक जो है एफिशिएंसी की तरफ बढ़े। यहां पर देखिए बहुत स्ट्रांग ब्रेकआउट और उसके बाद स्टॉक देखिए बार-बार ये बैलेंस होने के लिए इन लेवल्स पे आ रहा है, बार-बार बैलेंस होने के लिए इन लेवल्स पे आ रहा है। और जब आपको ऐसा लगे कि बैलेंस नहीं हो रहा है या वैल्यू एरिया या बैलेंस एरिया को अब स्टॉक ने तोड़ दिया है, तो ये आप इस पूरी अप ट्रेंड के लिए देखिए, यहां से ये जो अप ट्रेंड शुरू हुआ और यहां पर देखिए फाइनली ये जो बैलेंस है वो स्टॉक ने खो दिया, तो ये, ये पूरे अप ट्रेंड के लिए एक रेड फ्लैग आप समझ लीजिए। इसका मतलब ट्रेंड की गति जो है वो चेंज होने वाली है। और यहां पर देखिए आप, आप खुद देखिए कि किस तरह से इस जोन में आकर बार-बार स्टॉक जो है वो बैलेंस होती है और फाइनली अपने बैलेंस जोन को तोड़ देती है, इस जोन को, इस एरिया को तोड़ देती है। तो ये एक तरह से ट्रेंड के लिए रेड फ्लैग है। अपने को समझ जाना चाहिए कि यहां पर हो सकता है ट्रेंड का रवैया चेंज हो जाए, ट्रेंड का जो स्थिति है वो चेंज हो जाए। अब एक चीज आप देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसे अपने दिमाग में डालिए और समझिए। देखिए Moving Average को हम लाइटली लेते हैं, लोग आपको Moving Average सिखाते हैं, लोग आपको बोलेंगे 20 दिन का Moving Average लगा लो, 40 दिन का Moving Average लगा लो, 150 दिन का Moving Average लगा लो, 200 दिन का Moving Average लगा लो। अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड में फ्रेंड्स एक सेम Moving Average काम नहीं करता है। जब मैं इस तरह की, इस तरह की चीटिंगबाजी, इस तरह के गलत परसेप्शन जब देखता हूं लोगों को बताते हुए, यूज करते हुए, सिखाते हुए, खून खौल जाता है। यहां पर देखिए ये Moving Average का सेट अप ट्रेंड में, एकदम स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में कितनी अच्छी तरह से काम कर रहा था। यहां पर देखिए ये, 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 ये बैलेंस जोन बार-बार अच्छी तरह से काम कर रहा था, लेकिन सेम स्टॉक एक साल डेढ़ साल के अंदर जब डाउन ट्रेंड में आ गया तो अब ये वाला same set of moving average ये बैलेंस जोन की तरह काम क्यों नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है? क्या चेंज हो गया Moving Average में अचानक में, स्टॉक में क्या चेंज हो गया ऐसा? Moving Average जो अप ट्रेंड में था वो डाउन ट्रेंड में काम नहीं आया। सीखा है आपने किससे? जाके उससे पहले पूछिए कि ऐसा क्यों होता है, जवाब दे वो।
मैं जवाब दूंगा आपको इस वीडियो में नहीं, काफी लंबा हो गया वीडियो, लेकिन इसका जवाब मैं आपको जरूर दूंगा। आपको अगर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, एनलाइटेंड करें, नहीं तो फिर आपने गलत जगह पैसे लगा दिए, गलत बंदे से सीखा, गलत चीज सीखा, इसीलिए पैसे नहीं बन रहे, गारंटी बता रहा हूं, इसीलिए आपके पैसे नहीं बन रहे। अब एक पटाखा ट्रिक, ये हमारा बोनस आपके लिए, एक पटाखा ट्रिक। हैप्पी दिवाली। तो ये ट्रिक आप समझ के रखिए, कोई भी कंसोलिडेशन ट्रेंड के मतलब एक सस्टेन्ड ट्रेंड के बाद, कोई भी कंसोलिडेशन एक सस्टेन्ड ट्रेंड के बाद अगर 200 दिन के ईएमए बैंड के पास जाकर रुक जाए, 200 दिन के ईएमए बैंड के पास जाकर रुक जाए, तो आप समझना कि यहां पर बहुत गहरी एक्यूमुलेशन चल रही है। इस जोन को कभी भी इग्नोर मत करना। ये स्टॉक जो है आपके वॉच लिस्ट में हमेशा होना चाहिए, क्योंकि ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है। एक बार ब्रेकआउट देने के बाद विस्फोटक मूव आएगा। मल्टी बैगर चाहिए था ना आपको दिवाली स्पेशल, ये है दिवाली स्पेशल। अपना मल्टी बैगर खुद खोजिए, खुद खोजिए अपना मल्टी बैगर। पिछले दिवाली पे मैं आपको बताता हूं, पिछले दिवाली पे 2021 हम लोगों ने 3 स्टॉक अपने मेंटीज के साथ डिस्कस किए थे। अगर हमारे मेंटीज ये वीडियो देख रहे हैं, जनरली वो नहीं देखते क्योंकि उनको ज़रूरत नहीं पड़ती यूट्यूब के वीडियोस देखने की। अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस बात का कंफर्म करें कमेंट में या ट्विटर पे कहीं पर भी कंफर्म करें कि ये हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस किया था, तो सबको पता चलेगा क्या सत्य है। यही सत्य है। 3 स्टॉक हम लोगों ने डिस्कस किया था, एमएनएम, इंडिया होटल्स और मैजडॉक, मैजडॉक शिप बिल्डिंग जो, जो भी है। ये 3 स्टॉक हम लोगों ने डिस्कस किया था एक साल पहले, पिछले दिवाली पे। ये 3 स्टॉक हम लोगों ने 3 मल्टी बैगर स्टॉक्स उन लोगों को दिया था, जिसमें ये 2 स्टॉक्स ने तो 100% प्लस के रिटर्न दिए हैं और इसने भी, ये स्टॉक ने भी अच्छा रिटर्न दिया है, ये भी 85% प्लस लार्ज कैप होने के बावजूद।
तो हम जो डिस्कस करते हैं, हम जो बताते हैं, मजाक नहीं करते, कुछ मेथड है हमारे पास, राइट। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको बार बार दिखाता हूँ और बहुत सारे एग्जाम्पल दिखाऊंगा कि 200 दिन के ईएमए बैंड के पास जो कंसोलिडेशन आपको मिले, उस कंसोलिडेशन को आप कृपा कृपया करके डोंट इग्नोर इट। ये देखिए 200 दिन के मूविंग एवरेज के पास स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन हो रहा है और 200 दिन के मूविंग एवरेज को होल्ड करके रखा है और उसके बाद यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है, तो ये आपका मल्टी बैगर स्टॉक बन जाएगा। बस होल्ड करने का कन्विक्शन चाहिए। देखिए ये अगेन भारती एयरटेल, देखिए 200 दिन के मूविंग एवरेज को होल्ड करके रखा था 500 550 के लेवल्स के पास, उसके बाद 700 750 50-60% बढ़ जाता है। फ्रेंड्स देखिए मजाक नहीं है, आज लॉन्ग लार्ज कैप स्टॉक अगर 50% बढ़ता है तो मजाक वाली बात नहीं है। अगर आप इसमें प्लेस्ड रहते हैं तो मजाक वाली बात नहीं है। सिर्फ अपने को देखना है कि एक अच्छे फॉल के बाद, स्ट्रॉन्ग फॉल के बाद अगर कोई भी स्टॉक अपने 200 दिन के moving average EMA band high low band के पास कंसोलिडेट कर रहा है, देखिए सब कुछ बता दिया, क्या छुपाऊं आपसे, ये moving average EMA high low band के पास कंसोलिडेट कर रहा है तो this is not a joke. यहां पर कुछ हो रहा है स्टॉक में, डोंट इग्नोर। ये मेरा पटाखा आपके पास देखिए, अच्छा अच्छे फॉल के बाद कंसोलिडेशन, गोल्ड गोल्ड है ये, अच्छे कंसोलिडेशन ऑफ ब्रेकआउट, राइट। देखिए 49,000 से 55,000 गोल्ड में 10,000 का मूव, क्या बोलते हो सर, है ना। यहाँ पर देखिए, और मूविंग एवरेज को और भी किस तरह से आप यूज कर सकते हैं, ये आप अपने आप रिसर्च करिएगा, ये खोजने की खुद कोशिश करिएगा कि हम मूविंग एवरेज को किस तरह से यूज करते हैं। देखिए और भी नॉन कन्वेंशनल यूसेज है मूविंग एवरेज की। देखिए मैं, मेरा गोल है कि मैं अपने मेंटीज को इंडिकेटर फ्री कर दूं, सिर्फ प्राइस एक्शन और मूविंग एवरेज पे काम करे। देखिए सबसे पहला है gauging the trend, right. Trend के एंड को और ट्रेंड के बिगनिंग को सिर्फ मूविंग एवरेज के थ्रू आप पहचान सकते हैं अगर आप मूविंग एवरेज को थ्री से यूज करते हैं। मोमेंटम, राइट, मोमेंटम के लिए हम RSI, स्टोकास्टिक्स, मैकडी वगैरह यूज करते हैं, कोई जरूरत नहीं है, मूविंग एवरेज से आप मोमेंटम भी पहचान सकते हैं। Effective tool for determining overbought and oversold zones. अरे भैया ये तो सुना ही नहीं है कभी। मूविंग एवरेज ओवरबॉट और ओवरसोल्ड कैसे बताएगा? तो प्राइस पे ओवरले होता है, बताएगा सर, सब बताएगा। ये मूविंग एवरेज है, सब बताएगा, right. Used as stop loss trailing tool, stop loss trailing tool आपको बताएगा। और साथ ही साथ अगर आप कोई लीडिंग इंडिकेटर यूज करते हैं उसके सिग्नल को भी स्मूथ कर देगा। देखिए मार्केट का जो मसाला है ना, सक्सेसफुल ट्रेडिंग जिसे हम बोलते हैं, सक्सेसफुल ट्रेडिंग ये तीन चार एलिमेंट से बनता है। सबसे पहला एलिमेंट होता है आपका प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन घोट के घुल के पी लेना चाहिए, आपके रगों में खून के साथ प्राइस एक्शन बहना चाहिए, राइट। दूसरा होता है मोमेंटम।
मोमेंटम, राइट। प्राइस एक्शन सिर्फ ज़रूरी नहीं है, प्राइस एक्शन के साथ मोमेंटम भी होना चाहिए, एक्सेलरेशन भी होना चाहिए। आपको पहचानना होगा कि कब मोमेंटम होता है। तीसरा होता है market breath, right, B R E A T, market की सांसें, किस तरह से मार्केट सांस ले रहा है, मार्केट की सांसें आपको बताएगा कि मार्केट यहाँ पर रुख बदल गया, मार्केट का, मार्केट गिरने वाला है, मार्केट उठने वाला है, राइट। ये तीन चीज़ों का मसाला अगर आप मिलाओ अच्छी तरह से इस कढ़ाई में, तब आपका फायदा होगा। कौन कौन से टूल किस किस चीज़ को यूज़ करने के लिए इस्तेमाल करने, ये समझना जरूरी है, ये समझना जरूरी है, ये चीज़ का ध्यान। तो ये मूविंग, Moving Averages के और भी यूसेजेस हैं जो कि हम आपके साथ कभी हुआ तो शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आ, उम्मीद करता हूँ आपको आज का एपिसोड पसंद आया। थोड़ा सा बड़ा हो गया लेकिन कोई बात नहीं, आपको आज का एपिसोड जरूर पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें बिना आगे मत बढ़िएगा। तब तक के लिए मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबसे इजाजत मांगता हूँ। Keep earning, keep learning, keep sharing, and again a very very happy Diwali to you and your family. Good night.